तो चलिए बात करेंगे टाइप फ्लावर्स की तो चलिए स्टाट करते हैं टाइप फ्लावर्स टाइप फ्लावर्स फ्लावर्स की दो टाइप होते हैं बाइसेक्शल फ्लावर्स और यूनिसेक्शल फ्लावर्स Neh you know Bisexual flower and Unisexual your flower brighter ताइप के दो ठाल पहते अब जो बासक्तिल प्लावर उसका एक दूसरा न में वह तुसरा निम क्या है हर्माप्स हर्माफ्रोडाइट फ्लावर बैसेक्षिल फ्लावर कैसे फ्लावर होते हैं बैसेक्षिल फ्लावर ऐसे फ्लावर होते हैं जिनमें स्टेमेंस और कार्पिल दोनों एक ही फ्लावर में प्रेजेंट होते हैं ऐसे फ्लावर को बैसेक्षिल फ्लावर कहते हैं a flower in which stammens and carpels are present is called biosexual flower so biosexual flowers are called biosexual flowers now let's talk about unisexual flower unisexual flower is called biosexual flower if this is called biosexual flower then unisexual flower so in the definition of either stammens are carpel carpel are present stammens or carpels are present unisexual flower unisexual flower unisexual flower an unisexual flower one of stammens यह एक फ्लावर का मैंने क्रॉस सेक्षन दिना है और यह सेपल हो गई और यह पेटल हो गई और यह स्टेमन हो गया यह यह एक ऐसा फ्लावर जिसमें कि इस्टेमन ही प्रिजेंट है अब बनाते हैं यह स्टिग्मा है और यह स्टाइल है तो यह एक ऐसा फ्लावर है जिसमें कि इस्टेमन ही प्रिजेंट है तो ऐसा फ्लावर जिसमें कि इस्टेमन ही प्रिजेंट होते हैं उन्हें इस्टेमिनेट फ्लावर बोलते है इस्टेमिनेट फ्लावर और यह एक ऐसा फ्लावर है जि तो अब एक बार सब पूरा अच्छी से देखते हैं, तो टाइब औब फ्लावर्स, फ्लावर्स दो तैप के होते हैं, यूश्थाट्य फ्लावर्स बाजस्प्लावर का का दूस कर साथ, हर्माफृॉदी फ्लावरड आब डिफीनेशन के एक एप्लावरे आट से एक हvarно दोनों ही एक हम आरें से आरेह व्हुए पैसे अरे होले कोई से लुए वार गहते हें और इस项 में के लेगे कार प कर लिए पिस्तिल प्रेजंटD तो इसे पिस्तिलेट प्लार बोलते हैं तो जिसमें इस्तेमिन सिंट्वावर बीजिर दो पिस्तिलेट प्लार बोलंगे I hope now it is clear then if you like my video please subscribe to my channel like the video and share videos to your friends thank you